दोस्तों नमस्कार एक बाफिर से आफ सभी का क्रिप्टो करंसी की दुनिया में स्वागत है और आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट रहने वाला है खासकर जो लोग क्रिप्टो करंसी या बिटकोईन में काम करते हैं तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स सभी भारतियों के लिए बहुत बड़ी खुसकवरी निकल करके आई है और अब दिल खोल करके ट्रेडिंग कीजिए जैसा कि आपको पता है कि कल की डेट में सुप्रिम कोर्ट ने अनौंसमेंट कर दिया कि जो RBI ने ब्लैंकेट बैन लगाया है कि आप एक्षेंज के थुरू बाइंग सेलिंग नहीं कर सकते हैं वो ब्लैंकेट बैन हट चुका है और जो ये निउस थी इंडियन निउस पेपर इंडिया में तो ये आग की तरह फैली गई लेकिन ये निउस पूरी तरह पूरे वर्ड वाइड जादा से जादा लोगों तक पहुँच चुकी और सबी लोगों की नजरे जो इंडिया की मारकेट है वो इसलिए है क्योंकि उन्हें पता है जो फॉरेंड कंट्री के एक्षेंज के फाउंडर है जो टोकन के फाउंडर है जो क्वाइन के फाउंडर है उनकी नजर इंडिया के लोगों पर क्यों रहती है क्योंकि आपको पता है इंडिया में पैसे की कमी नहीं है बहुत सारे लोग हैं बहुत अमीर अमीर लोग हैं और आप चाहे जिस ब्रांड की बात कर लीजिए चाहे जिस प्रोडक्ट की बात कर लीजिए पूरी वर्ड वाइड जितनी भी कमपनी है न वो इंडिया पर बहुत ही ज़ादा फोकस रखती हैं चाहे आप जिस ब्रांड की बात कर लीजिए चाहे जो केटिगरी की बात कर लीजिए हर एक ब्रांड हर एक कमपनी इंडिया जो यहाँ पर कस्टोमर हैं इंडियन लोग हैं उनके उपर हर एक कंट्री बहुत ही ज़ादा नजर रखती है ऐसे में चलते जितने भी क्रिप्टो करंसी के फाउंडर थे फोरेंड कंट्री में उनकी भी नजर इंडिया पे थी कि आरबिया आई आखिरी ये कब ब्लैंकेट बैन अटाएगा सुप्रिम कोर्ट की तरफ से हमें कब खुसखबरी सुनने के लिए मिलेगी तो फाइनली जो निज निकल करके आई वो सब कुछ अच्छा हो गया सभी के फेवर में चला गया इंडिया में जितने क्रिप्टो करंसी के यूजर से उनकी तो वल्ले वल्ले हो गई और मैं भी बहुत ही जादा एक्साइटेड हूँ बहुत ही जादा खुस हूँ और आई होप कि आप लोग भी खुस होंगे अब इसमें हो क्या रहा है मैं आपको बताऊंगा कुछ सेक्रेट कि वजीर एक्स आखिर टॉप में क्यों हो जाएगा उसका विरीजन बताऊंगे और जो फॉरेण कंट्री के यहाँ पर इन्वेस्टर हो या फिर को फाउंडर हो या फिर फाउंडर हो जितने भी एक्सेंज के फाोडर चाहे आप CJTG की बात कर ले या फिर आर्म स्टरांग की बात कर ले आर्मिश्टांग हो सकता है आप लोग ना जानते हो क्वाइन बेस का CEO का नाम है ऐसे बहुत सारे क्रिप्टो करंसी के एक्षेंजेज हैं जो लोग यहाँ पर इंडियन पीपुल की तरफ से इन लोगों पर बहुत जादा नजर रखते थे इसका मतलब यह है कि इंडिया की ज कितने भी प्रोडक्ट हैं आप चाहे क्रिप्टो करंसी की बात कर लें या फिर अधर प्रोडक्ट की बात कर लें आपको पता है पांच हजार से जादा तरह के क्रिप्टो करंसी मार्केट में एबलेबल हैं और इंडिया की कितनी हैं बहुत कम सारे जो प्रोजेक्ट हैं व इंपोर्टेंट बाते कुछ foreign country से related अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि आखिर जो पुराने exchange थे इंडिया के चाहे वो जेपे हो यूनो क्वाइन हो वजीर एक्स हो क्वाइन DCS हो या फिर BNS हो बहुत सारे ऐसे cryptocurrency के जो exchange है वो पुराने है इन्हों ने अभी recently announcement कर दिया है कि हम जो withdrawal और deposit को option है उसको बहुत ही जल्द integrate कर रहे हैं और आप deposit और withdrawal कर पाएंगे यह हमारे लिए आप सभी cryptocurrency users के लिए बहुत बड़ी खुसकवरी है और कुछ exchange हो ने तो live भी शुरू कर दिया है deposit start भी हो चुके हैं लेकिन अभी हम इन सभी exchange हो को compare भी करेंगे क्योंकि यह च करेंगे जपे यूनो क्वाइन वजीरियक्स क्वाइन DCS बिट बेन एक्स यह तीन चार पाँच जो cryptocurrency के exchange है इन्होंने deposit और withdrawal के लिए announcement कर दिया है official announcement हो चुका है लेकिन अब मैं आप लोगों से पूसता हूं कि आखिर आप लोग किसको prefer करेंगे जपे को यूनो क्वाइन को वजीरियक्स को क्वाइन DCS को बिट बेनस को आप किस exchange को ज़्यादा like करते हैं आप किस exchange को क्यों like करते हैं comment section करके हमें जरूर बताईएगा अब हम बात करेंगे अपना personal opinion के बारे में जैसा कि आपको पता है जेपे जेपे के बारे में मैंने पूरी story बताई थी कि इंडिय इंडिया में जब blanket band RBI ने जब announcement कर दिया था तो जेपे ने क्या किया था बहुत अच्छे से आप सभी लोगों को पता है जेपे ने यहाँ पर अपने पाउपसाल लिए मतलब आप कुछ भी समझ लीजिए जेपे इंडिया से चला गया था इसने आप simple सब्दों में कह दें जो भी आपको कहना है जेपे के बारे में आप positive negative क्योंकि हमारा काम है आपको सिर्फ positive के बारे में ना बताना positive भी बताता हूँ negative भी बताता हूँ क्योंकि यह मेरी responsibility है जेपे ने क्या किया आपके साथ बहुत अच्छे से याद है युनो काई ने क्या किया वो भी बहुत अ अच्छा काम किया यह नहीं कि मैं वजीरियक्स को प्रमोट कर रहा हूं या वजीरियक्स का मैं खुद प्रमोशन कर रहा हूं या वजीरियक्स की तारिफ कर रहा हूं मैं सच्चा ही बता रहा हूं वजीरियक्स ने जितने भी क्रिप्टो करंसी के यूजर्स थे पूरी इंड लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आप किसको प्रिफर करेंगे और जो मेरा ओपीनियन है कि वजीर एक्स आखिर इंडिया में सबसे टॉप पर क्यों चला जाएगा उसका रीजन सिर्फ और सिर्फ एक है वजीर एक्स ने लोगों का दिल जीत लिया है भरोसा जीत ल करने वाला है और दूसरी बात बाइनेंस के साथ में पार्टनर्सिप भी हो चुकी है और ये चीज आपको भी पता है उसके बाद में जो तीसरी सबसे इंपोर्टेंट वजीर एक्स का टोकन आया था डबलू आरेक्स एरड्रॉप में मिला था सभी लोगों ने इसको फुल इंज्वाइ किया सभी लोगों ने फुल कैपसिटी से जितनी भी कैपसिटी थी रिफर करने आर्ड किया साइन अप करके आर्ड किया हर तरीके से इसको कलेक्ट किया और फाइनली क्या हुआ वजीर एक्स का जो टोकन था डबलू आरेक्स बाइनस एक्सेंस पर ट्रेड हो और बहुत ही जबर्दस ट्रेडिंग हो रही है तो आप खुछ सोचिए जो वजीरियक्स के CEO हैं फाउंडर है निश्चल सेटेजी इनके पास में भी तो बहुत सारा टोकन होगा तो ये कहीं न कहीं इनके पास बहुत मोटा पैसा आने वाला है और ये आने वाले टाइम में और आप लोग और भी चीजे बताईएगा वजीरियक्स के बारे में जेपे के बारे में विटबी एनस के बारे में यूनोकवाइन के बारे में सबी तरीके से आप कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके बता सकते हैं और हाँ ये जो जितने भी सारे इंडिया के एक्सेंज है ये मेरे हिसाब से पीछे हो गए वजीर यक्स आगे हो गया आप लोग अपना opinion जरूर हमें बताए अब हम बात करेंगे यहाँ पर इतनी सारी खुसकबरी तो हो गई लेकिन एक और आप लोगों के लिए important खबर है जैसा कि आपको बता है कि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दे दिया है कि RBI का जो blanket bain है वो हट चुका है लेकिन ये RBI हो या फिर कोई भी जैसा कि आपको बता है कोर्ट में केस लड़े जाते हैं तो दो तीन पार्टी होती है दो पार्टी के बेच में केस होता है चाहे कोई भी पार्टी हारे या जीते अगेन वो जो पार्टी हार जाती है वो तीस दिन के अंदर में पेटिशन को फाइल कर सकती है उस केस को अगेन वो कह सकती है कि इसको फिर से हम लड़ेंगे तो RBI ने वही चीज किया है पेटिशन फाइल कर दिया है और अब क्या होगा केस फिर से लड़ा जाएगा लेकिन अब ऐसा नहीं है कि यह RBI जीच जाएगी मैक्सिमम जो देखा जाता है कोई भी कोर्ट हो कोई भी जज हो वो वही देखती है कि पिछली बार आखरी डिसीजन क्या हुआ है उसमें बहुत सारे पॉइंट आउट किये जाते हैं वकील होते हैं बहुत सारे जो अपने इंडिया की तरफ से बहुत सारे लोगों ने लड़ाई की केसिस के सुनवाई की बहुत सारे अच्छे अच्छे पॉइंट्स रखे सिंपल कहने का मतलब है कि आर बी आई ने पेटीजन फाइल कर दिया है लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ मेरा जो पर्सनल ओपीनियन है कुछ नहीं होने वाला है सिंपल डिपोजिट विड्रॉल सुरू होगा और हाँ आज मैं आपको बता रहा हूँ कि आखिर इंडिया में बिटकोईन क्यों लीगल होगा और आने वाले टाइम में बिटकोईन जरूर लीगल होगा वो मैं कह रहा हूँ और क्यों लीगल होगा अगर आप इसके उपर पूरा वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा क्योंकि ये टापिक मैंने अल्रेडी चूज कर लिया है सिर्फ वीडियो बनाने की देरी है तो अगर आप लोग चाहते हैं आखिर इंडिया में बिटकोईन क्यों लीगल होगा बिटकोईन पूरी वर्ड वाइड किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है और क्यों इंडिया में लीगल होगा क्यों इसमें इंवेस्टमेंट करना चाहिए क्यों इलीगल इंडिया में नहीं होगा और अगर Bitcoin इंडिया में legal हो गया तो इसका benefit क्या क्या होने वाले है अगर इस topic का वीडियो आप लोग चाहते है तो comment section में comment करके हमें जरूर बताइएगा I hope कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो एक like जरूर करिएगा share ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा चैनल नहीं subscribe किया है तो कर लीजिए और हाँ चलते चलते important बात अगर आप short term trader है, intraday trader है cryptocurrency की trading करते हैं, knowledge रखते buying और selling करते हैं तो आप हमारे telegram channel को join कर सकते हैं वहाँ पर में बहुत सारे cryptocurrency की update और साथ में buying और selling करवाते रहते हैं और free में signals भी provide करते हैं तो चैनल का जो link है वो description और comment box में मिल जाएगा हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care, वेस्टा अपलग, have a nice day